आजादी के बाद से गाउं में बिजली नहीं पहुची लेकिन बिजली का बिल जरूर पहुच चुका है जी हाँ विद्युत विभाग के लापरवाही के करण ग्रामिनों को बिना कनेक्शन दिये बिजली का बिल थमा दिया गया है मामला रामगड प्रिखंड के माधो खाड गाउं की है जहां सौ ग्रामिनों को बिना कनेक्शन दिये बिजली का बिल भेज दिया गया है इस बात से गाउं के ग्रामणों में पजशानी ब्याथ है बिजली बिल मिलने के बाद ग्रामण अधिकार्यों के चक्कर काट रहे है इतना ही नहीं विजली बिल मिलने से मागो खाड के ग्रामिन जिले के उपायुक्त और अपने विधायक आलोग चौरस्या से भी गुहार लगाया है विजली बिल रद कराने की मांग की है और गाउं में जल्द से जल्द विजली का कनेक्शन देने का भी मांग किया गया आज तक गाउं में बिजली नहीं पहुँशने से ये गाउं अभी भी पिछड़ा है गाउं के बच्चों का सिक्षा आज भी पीछे है धिब्री और लाल्टेन की रौसनी में आज भी यहां के ग्रामिन जीवन यापन कर रहे हैं आदिवासी बहुल माधो खार गाउं के आसपास के गाउं में बिजली का पोल पहुँच गया है मगर वहां भी बिजली का कनेक्शन नहीं पहुँचा अब इस गाउं के ग्रामिन अब आंदोलन की मूड में है उनका कहना है कि बिजली बिल वापस नहीं लिया जाएगा तो आंदोलन किया जाएगा कुल मिलाकर जिस तरह से रगवर सरकार में गाउं गाउं में बिदुत्ती करन करने को लेकर सरकार ने अभियान चलाया था मगर माघो खार जैसे कई ऐसे गाउं है जहां सर्फ बिदुत्ती करन के नाम पर खाना फुर्ती की गई है डाटा में ग्रामिनों का नाम दर्ज कर दिया गया है यही वजह है कि इस तरह के फरजी विजली बिल ग्रामिनों को मिल रहा है जरूरत है ऐसे मामले में विभाग और आलाधिकारियों को गंभीलता से जाच कराने की ताकि दोश्यों पर कारवाई हो सके यहां किसी तरह आदमी जोने आपन कर रहा है यहां ना बिजली कनेक्शन है ना पोल है ना तार है कहीं कुछ नहीं और अभी आ दोश्रां सिफार पंच दिन हो रहा है और सब कबी लेâteई लागया कडおお अधिकारी लोग अधिकारी कि पति नाकर भेज दिये और बोल चक को डिखनी का भी इौह नहीं अरिज वाइज साचन द representing इसको एक्सेप्ट करें विल उसन की को घणी आफ आधी पर भार है और इसको अब उस्व को और शब गोर्लन परुभाइय है अब विभाग इसको कि एकसेप्ट है और बिल सबका माप करें